दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Access Academy पर। साथियों आज के इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों के लिए सीटेट एग्जाम दो हज़ार बाईस तेईस की सीडीपी के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का वीडियो लेकर के आया हूं। इस वीडियो के माध्यम से आप सभी लोग आप अपने सीटेट एग्जाम के पेपर वन और पेपर दो में कम से कम पंद्रह से बीस अंक पक्के कर सकते हैं। तो ये साथियों आप सभी लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण वीडियो है, क्योंकि इस वीडियो में मैंने उन सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को कवर किया है जिससे सीटेट एग्जाम के पेपर वन और पेपर टू में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इंपॉर्टेंट टॉपिक के अंतर्गत जीन पियाजे, Chomsky, कोहलबर्ग, Gardner, Vygotsky, Thorndike, Albert Bandura, Pavlov, Skinner से संबंधित सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को इंक्लूड किया गया है जो प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे गए हैं या इस बार के एग्जाम में आने के हंड्रेड परसेंट चांसेस हैं। तो आप सभी लोगों से निवेदन है कि ये वीडियो अंत तक देखें, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से आप सभी लोगों के आगामी सीटेट एग्जाम में कम से कम पंद्रह से बीस क्वेश्चन सही होने वाले हैं। तो आप सभी लोग वीडियो को अंत तक देखें और वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं। तो आइए साथियों शुरू करते हैं आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो को और देखते हैं क्वेश्चन नंबर एक। क्वेश्चन नंबर एक है, बच्चों के बौद्धिक विकास की चार विशिष्ट अवस्थाओं की पहचान किसके द्वारा की गई है? Option A Skinner, option B Piaget, option C Kohlberg और ऑप्शन डी एरिक्सन के द्वारा। साथियों इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा। जीन पियाजे के द्वारा बच्चों में बौद्धिक विकास की चार विशिष्ट अवस्थाओं की पहचान की गई है और जीन पियाजे ने संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत का प्रतिपादन किया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दो है। क्वेश्चन नंबर दो है, वह अवस्था जब बच्चा तार्किक रूप से वस्तुओं व घटनाओं के विषय में चिंतन प्रारंभ करता है तो उसे किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन ए पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, option B concrete operational stage यानी मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, option C sensory motor stage यानी संवेदी प्रेरक अवस्था और option D formal operational stage यानी औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था। तो साथियों क्वेश्चन नंबर दो के लिए राइट आंसर होगा option number B concrete operational stage अर्थात मूर्त संक्रियात्मक अवस्था सही हो जाएगा। और जीन पियाजे के द्वारा जो संज्ञानात्मक विकास की चार अवस्थाएं बताई गई वो यही चार अवस्थाएं हैं। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर तीन है, जीन पियाजे के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी अवस्था में बच्चा अमूर्त संकल्पनाओं के विषय में तार्किक चिंतन करना प्रारंभ करता है? तो साथियों क्वेश्चन नंबर तीन के लिए जो राइट आंसर होगा वो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, जो ग्यारह वर्ष से ऊपर की अवस्था होती है, इसमें अमूर्त चिंतन जो है वो बालक के द्वारा शुरू किया जाता है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार है।
क्वेश्चन नंबर चार है, जीन पियाजे के अनुसार विकास की पहली अवस्था जन्म से लगभग दो वर्ष की आयु के दौरान बच्चा डैश डैश से सबसे बेहतर सीखता है। किसके द्वारा सबसे बेहतर सीखता है? तो इस प्रश्न का right answer option number A हो जाएगा, इंद्रियों के प्रयोग के द्वारा बेहतर सीखता है। इसे ही संवेदी गामक अवस्था भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर पांच है। क्वेश्चन नंबर पांच है, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के चरणों के अनुसार इंद्रियगामक यानी संवेदी प्रेरक अवस्था किससे संबंधित है? तो साथियों क्वेश्चन नंबर पांच के लिए राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, अनुकरण, स्मृति और मानसिक निरूपण से संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर छह है। क्वेश्चन नंबर छह है, पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास के किस चरण पर बच्चा वस्तु स्थायित्व को प्रदर्शित करता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो साथियों इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, संवेदी प्रेरक चरण यानी जिसे सेंसरी मोटर स्टेज के नाम से जानते हैं, जन्म से दो वर्ष की अवस्था तक की उम्र को। आगे देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सात है, पियाजे के अधिगम के संज्ञानात्मक सिद्धांत के अनुसार वह प्रक्रिया जिसके द्वारा संज्ञानात्मक संरचना को संशोधित किया जाता है क्या कहलाती है? ऑप्शन ए समावेशन, option B schema, option C प्रत्यक्षण, ऑप्शन डी समायोजन। तो क्वेश्चन नंबर सात के लिए राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी समायोजन कहलाती है और जिसे एकोमोडेशन के नाम से भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर आठ है, मानसिक विकास की औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था की प्रमुख विशेषता क्या है? तो क्वेश्चन नंबर आठ के लिए राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, अमूर्त चिंतन। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नौ है, पियाजे के अनुसार दो वर्ष से सात वर्ष के बीच का एक बच्चा संज्ञानात्मक विकास की किस अवस्था में है? तो साथियों इस प्रश्न के लिए राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था के अंतर्गत आता है। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर दस है। क्वेश्चन नंबर दस है, निम्नलिखित में से कौन सा निहितार्थ पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत में नहीं निकाला जा सकता है? तो साथियों इस प्रश्न का राइट आंसर होगा option number D, need of verbal teaching यानी शाब्दिक शिक्षण का निहितार्थ नहीं निकाला जा सकता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, एक वर्ष तक के शिशु जब आंख, कान व हाथों से सोचते हैं तो निम्नलिखित में से कौन सा स्तर शामिल होता है? तो साथियों इस प्रश्न का right answer option number C हो जाएगा, सेंसरी मोटर स्टेज या इंद्रियगामक स्तर इसमें शामिल होता है। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर बारह है, छिपी हुई वस्तु ढूंढ निकालना इस बात का संकेत है कि शिशु निम्नलिखित में से किस संज्ञानात्मक कार्य में दक्षता प्राप्त करने लगा है। तो साथियों इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, वस्तु स्थायित्व, जिसे कि ऑब्जेक्ट परमानेंस के नाम से भी जानते हैं। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर तेरह देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर तेरह है, जीन पियाजे के सिद्धांत के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्ति के संज्ञानात्मक विकास को प्रभावित नहीं करेगा? तो साथियों इस प्रश्न का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, सामाजिक अनुभव जो है ये प्रभावित नहीं करता है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौदह है, प्रचलित योजनाओं में नई जानकारी जोड़ने को किस नाम से जाना जाता है? तो चौदह के लिए राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, एसिमिलेशन के नाम से जाना जाता है, जिसे कि आत्मसातकरण भी कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं साथियों, क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, जीन पियाजे के सिद्धांत के अनुसार बच्चे निम्न में से किसके द्वारा सीखते हैं? तो साथियों पंद्रह के लिए जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर सी होगा, अनुकूलन की प्रक्रिया के द्वारा सीखते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सोलह है, निम्नलिखित में से कौन सा चोमस्की इनिटिएस्ट परिप्रेक्ष्य के बारे में नहीं है? तो सोलह के लिए राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, बच्चों को जैविक रूप से भाषा के लिए प्रोग्राम किया जाता है। आगे क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन नंबर सत्रह है, भाषा अधिग्रहण के लिए खड़ा यानी स्टैंड्स है क्या है? तो साथियों सत्रह के लिए राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, बिना सोचे समझे या सचेत प्रयास करने वाली भाषा सीखना। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, प्रत्येक बच्चे में भाषा सीखने की क्षमता जन्मजात होती है, इसका क्या अर्थ है? साथियों क्वेश्चन नंबर अट्ठारह के लिए राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए है, बच्चे के बच्चों के मस्तिष्क में भाषा अर्जन युक्त उपस्थित रहती है। नोम चोम्स्की के द्वारा ऐसा माना जाता है कि भाषा अर्जन की क्षमता बच्चे में जन्मजात होती है और भाषा एक्वायर्ड एक्वायर्ड करने के लिए उसके अंदर एक एल ई डी नाम का यंत्र लगा होता है। तो एल ई डी यंत्र की फुल फॉर्म होती है लैंग्वेज एक्वायर्ड डिवाइस। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, नोआम चॉम्स्की का सिद्धांत किस पर आधारित है? तो उन्नीस के लिए राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, नेटिविस्ट सिद्धांत पर आधारित है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बीस है, जेनरेटिव व्याकरण क्या है? तो क्वेश्चन नंबर बीस के लिए जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, जन्मजात व्याकरणिक संरचना जो है वो जेनरेटिव व्याकरण के अंतर्गत आती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, आधुनिक भाषा विज्ञान का जनक किसे माना जाता है? तो साथियों इस प्रश्न का right answer option number B होगा, नोआम चॉम्स्की को आधुनिक भाषा विज्ञान का जनक माना जाता है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस है, चॉम्स्की भाषा के कितने स्तर बताए हैं? तो बाईस के लिए राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, चॉम्स्की ने भाषा के दो स्तर बताए हैं। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसी व्यवहारवाद की तीखी आलोचना के लिए नोट किया गया है या जाना जाता है? तो तेईस के लिए राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर आपका ए, नोम नोआम चोम्स्की को जो है व्यवहारवाद की तीखी आलोचना के लिए जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, नोम नोआम चोम्स्की के अनुसार कौन सा कथन सही है? तो चौबीस के लिए right answer option number D, बच्चों में भाषा सीखने की जन्मजात क्षमता होती, ये क्वेश्चन सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, कोहलबर्ग के सिद्धांत की एक प्रमुख आलोचना क्या है? तो पच्चीस के लिए राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, कोहलबर्ग ने पुरुषों एवं महिलाओं की नैतिक तार्किकता में सांस्कृतिक विभिन्नताओं को महत्व नहीं दिया है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, निम्नलिखित में से कौन सा कोहलबर्ग के नैतिक विकास के चरणों का लक्षण है? तो साथियों छब्बीस के लिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सभी संस्कृतियों से संबद्ध चरणों को की सार्वभौम श्रृंखला। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, कोहलबर्ग के सिद्धांत की पूर्व परंपरागत स्तर के अनुसार कोई नैतिक निर्णय लेते समय एक व्यक्ति निम्नलिखित में से किस तरफ प्रवृत्त होता है? तो सत्ताईस के लिए राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, अंतर्निहित संभावित दंड की ओर जो है प्रवृत्त होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, कोहलबर्ग के अनुसार शिक्षक बच्चों में नैतिक मूल्यों का विकास कर सकता है, किस प्रकार कर सकता है? तो अट्ठाईस के लिए right answer option number C होगा, नैतिक मूल्यों पर आधारित चर्चाओं में उन्हें शामिल करके। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर उनतीस है, कोहलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत एवं उनकी विभिन्न स्तरों के अनुसार निम्न में से कौन सा सोपान उनके द्वारा प्रतिपादित नहीं है? साथियों उनतीस के लिए राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, वैयक्तिक तांबा विनिमय अभिमुखता जो है ये उनके द्वारा प्रतिपादित सोपानों के अंतर्गत नहीं आता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीस है, कोहलबर्ग के अनुसार किस अवस्था में नैतिकता बाह्य कारकों द्वारा निर्धारित होती है? तो तीस के लिए राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, पूर्व पारंपरिक अवस्था में जो नैतिकता है बाह्य कारकों के द्वारा निर्धारित होती है। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, कोहलबर्ग का विकास सिद्धांत निम्न में से किससे संबंधित है? तो साथियों इकतीस के लिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, नैतिक विकास से संबंधित है। संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत जीन पियाजे से संबंधित है। भाषा विकास का सिद्धांत नोआम चोम्स्की से संबंधित है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, निम्नलिखित में से कौन सी लॉरेंस कोहलबर्ग के द्वारा प्रस्तावित नैतिक विकास की एक अवस्था है? तो बत्तीस के लिए राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, सामाजिक अनुबंधन अभिविन्यास। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, कोहलबर्ग के सिद्धांत के योगदान के रूप में निम्नलिखित में से किसे जाना जा सकता है? तो साथियों तैंतीस के लिए राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, उनके सिद्धांत के ने संज्ञानात्मक परिपक्वता और नैतिक परिपक्वता के बीच एक सहयोग का समर्थन किया है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, कोहलबर्ग के अनुसार शिक्षक बच्चों में नैतिक मूल्यों का विकास किस प्रकार कर सकता है? तो चौंतीस के लिए राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, नैतिक मुद्दों पर आधारित चर्चाओं में उन्हें शामिल करके। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, कोहलबर्ग के सिद्धांत के पूर्व परंपरागत स्तर के अनुसार कोई नैतिक निर्णय लेते समय एक व्यक्ति निम्नलिखित में से किस तरफ प्रवृत्त होता है? तो पैंतीस के लिए राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, अंतर्निहित संभावित दंड की ओर प्रवृत्त होता है। अगला क्वेश्चन है, लॉरेंस कोहलबर्ग के द्वारा प्रस्तावित निम्नलिखित चरणों में से प्राथमिक विद्यालय के बच्चों के चरणों का अनुसरण करते हैं, किस चरण का अनुसरण करते हैं? तो छत्तीस के लिए राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, आज्ञा पालन और दंड उन्मुखीकरण का पालन करते हैं। नहीं, और अच्छा इसको बाद में कूटों का चयन करना है, यानी ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा आपका, दूसरा और पहला सही है। यानी इस प्रश्न में जो राइट ऑप्शन बनेंगे कूट का वो पहला आज्ञा पालन और दंड उन्मुखीकरण, दूसरा व्यक्तिक और नैतिकता और विनिमय के कारण। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सैंतीस है। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, कोहलबर्ग के सिद्धांत की एक प्रमुख आलोचना क्या है? तो सैंतीस के लिए right answer option number B है, कोहलबर्ग ने कोहलबर्ग ने पुरुषों एवं महिलाओं की नैतिकता में सांस्कृतिक विभिन्नताओं को महत्व नहीं दिया है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, कोहलबर्ग के अनुसार शिक्षक बच्चों में नैतिक मूल्यों का विकास कर सकता है, किस प्रकार कर सकता है? तो साथियों इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी, नैतिक मुद्दों पर आधारित चर्चा में उन्हें शामिल करके। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, कोहलबर्ग के अनुसार सही और गलत के प्रश्न के बारे में निर्णय लेने में शामिल चिंतन प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो उनतालीस के लिए right answer option number A, नैतिक तर्कणा के नाम से उसे जाना जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वाइगोत्सकी के अनुसार बच्चे स्वयं से क्यों बोलते हैं? तो चालीस के लिए right answer option number D हो जाएगा, बच्चे अपने कार्य को दिशा देने के लिए स्वयं से बोलते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, वाइगोत्सकी तथा पियाजे हैं कि परिप्रेक्ष्य में एक प्रमुख भिन्नता क्या है? यानी वाइगोत्सकी और पियाजे में एक मेन डिफरेंस क्या है? तो इकतालीस के लिए right answer option number C हो जाएगा, भाषा एवं चिंतन के बारे में उनके दृष्टिकोण को लेकर के एक प्रमुख भिन्नता है। अगला क्वेश्चन है, लेओ वाइगोत्सकी के अनुसार संज्ञानात्मक विकास का मूल कारण क्या है? तो बयालीस के लिए राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, सामाजिक अन्योन्य क्रिया जो है संज्ञानात्मक विकास का मूल कारण है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तैंतालीस है, डैश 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 के अनुसार बच्चों के चिंतन के बारे में सामाजिक प्रक्रिया तथा सांस्कृतिक संदर्भ के प्रभाव को समझना आवश्यक है। साथियों तैंतालीस के लिए राइट आंसर होगा option number B, Leo Vygotsky. अगले आगे देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, जीन पियाजे ने विकास को नियंत्रित करने वाले जैविक कारकों को महत्व दिया, जबकि वाइगोत्सकी ने इसके महत्व का कारण बताया है। तो चौवालीस के लिए राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, सामाजिक संपर्क। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, जब वयस्क सहयोग से सामंजस्य कर लेते हैं तो वह बच्चों के वर्तमान स्तर के प्रदर्शन को संभावित क्षमता की स्तर के प्रदर्शन की तरफ प्रगति क्रम को सुगम बनाते हैं, उसे क्या कहा जाता है? तो पैंतालीस के लिए राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, समीपस्थ विकास कहा जाता है, जिसे कि जेड पी डी की नाम से भी जाना जाता है और इसकी फुल फॉर्म होती है जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट। आगे क्वेश्चन देखते हैं साथियों, क्वेश्चन नंबर छियालीस है, क्वेश्चन नंबर छियालीस है, वाइगोत्सकी के सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत के अनुसार है, तो इसमें से कौन सा ऑप्शन सही? तो ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा कि संस्कृत और भाषा संज्ञानात्मक विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, लेव वाइगोत्सकी के अनुसार आधारभूत मानसिक क्षमताओं को मुख्य रूप से किसके द्वारा उच्चतर संज्ञानात्मक प्रक्रियाओं में बदला जाता है? तो सैंतालीस के लिए right answer option number A होगा, सामाजिक पारस्परिक या अन्योन्य क्रिया के द्वारा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, जॉन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट यानी जेड पी डी का प्रत्यय किसने दिया है? तो साथियों अड़तालीस के लिए राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, वाइगोत्सकी के द्वारा जेड पी डी का प्रत्यय दिया गया है। आगे अगला क्वेश्चन देखते हैं, लेव वाइगोत्सकी के अनुसार संज्ञानात्मक विकास का मूल कारण क्या है? तो साथियों उनचास के लिए right answer option number B हो जाएगा, सामाजिक अन्योन्य क्रिया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पचास है, वाइगोत्सकी के अनुसार बच्चे सीखते हैं, किस प्रकार सीखते हैं? तो ऑप्शन ए हो जाएगा, वयस्कों और समवयस्कों के साथ परस्पर क्रिया से बच्चे सीखते हैं। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, वाइगोत्सकी के अनुसार सीखने को पृथक नहीं किया जा सकता, यानी किससे पृथक नहीं किया जा सकता? इक्यावन का right answer option number C, उसके सामाजिक संदर्भ से अलग नहीं किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन है, लेव वाइगोत्सकी के अनुसार अधिगम क्या है? तो बावन के लिए right answer option number D हो जाएगा, एक सामाजिक गतिविधि है। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर तिरपन है, किस सिद्धांतवादी के अनुसार संज्ञानात्मक योग्यता के विकास में भाषा महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है? तो तिरपन के लिए right answer option number D हो जाएगा, वाइगोत्सकी। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर चौवन, निजी भाषा शब्दावली का प्रयोग पहली बार डेड डैश के द्वारा किया गया, किसके द्वारा किया गया है? तो चौवन के लिए right answer option number B होगा, वाइगोत्सकी के द्वारा किया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पचपन है, वाइगोत्सकी के संतत्व के अनुसार बच्चों की व्यक्तिगत वाक की संकल्पना है। तो पचपन के लिए right answer option number A हो जाएगा, व्यक्तिगत वाक की संकल्पना स्पष्ट करती है कि बच्चे अपने ही कार्यों के निर्देशन के लिए भाषा का उपयोग करते हैं। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर छप्पन है, बच्चे का सामाजिक सांस्कृतिक विकास सामाजिक अंतःक्रियाओं से विकसित होता है, ये कथन किसका है? तो छप्पन के लिए राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, लेव वाइगोत्सकी का ये स्टेटमेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है। क्वेश्चन नंबर सत्तावन है, लेव वाइगोत्सकी के समाज संरचना सिद्धांत में दृढ़ विश्वास रखने वाले शिक्षक के नाते आप अपने बच्चों के आकलन के लिए निम्नलिखित में से किस विधि को वरीयता देंगे? तो सत्तावन के लिए right answer option number A है, सहयोगी प्रोजेक्ट को वरीयता देंगे। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अट्ठावन है, लेव लेव वाइगोत्सकी के अनुसार क्या होना होता है? तो अट्ठावन के लिए राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, भाषिक विकास मानव चिंतन के स्वभाव को बदल देता है। क्वेश्चन नंबर उनसठ है, निम्नलिखित में से कौन सा अधिगम का एक मुख्य नियम है जैसे कि थॉर्नडाइक ने अपनी पुस्तक एजुकेशनल साइकोलॉजी में दिया है? तो उनसठ के लिए right answer option number C हो जाएगा, अभ्यास का नियम। और साथियों आप सभी लोग जानते हैं थॉर्नडाइक प्रथम शिक्षा मनोवैज्ञानिक है और उन्होंने सीखने के नियम दिए हैं और उन नियमों को दो भागों में बांटा गया है, एक मुख्य नियम और दूसरा होता है गौण नियम।
तो मुख्य नियम तीन है और गौण नियम जो है वो पांच हैं। तीन मुख्य नियमों में आता है आपका अभ्यास का नियम, तत्परता का नियम और प्रभाव का नियम, बाकी आते हैं गौण नियमों के अंतर्गत। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन, बालक अभ्यास एवं तत्परता से सीखता है, उपरोक्त कथन किसके द्वारा दिया गया है? तो साठ के लिए राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, थॉर्नडाइक महोदय का ये स्टेटमेंट है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इकसठ है, एक बच्चा अतीत की समान परिस्थितियों में की गई अनुक्रियाओं के आधार पर नई स्थिति के प्रति अनुक्रिया करता है या किससे संबंधित है? तो इकसठ के लिए right answer option number C है, या सीखने के सादृश्यता के नियम से संबंधित है, जो थॉर्नडाइक के द्वारा प्रतिपादित किया गया। क्वेश्चन नंबर बासठ है, थॉर्नडाइक के अधिगम सिद्धांत के अनुसार अधिगम का आधार क्या है? तो बासठ के लिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उद्दीपन अनुक्रिया जो है अधिगम का आधार है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तिरसठ है, थॉर्नडाइक के सीखने के नियम के अनुसार गौण नियम में निम्न में से कौन सा सम्मिलित नहीं है? साथियों तिरसठ के लिए right answer option number C हो जाएगा, मानसिक स्थिति का नियम जो है ये थॉर्नडाइक द्वारा नहीं दिया गया है, बाकी ये तीनों थॉर्नडाइक के गौण नियम के अंतर्गत आते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चौसठ है, जिन प्रतिक्रियाओं को सीखने के उपरांत संतुष्टि प्राप्त होती है उन्हें सीख लिया जाता है, यह है। तो चौसठ के लिए राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, प्रभाव का नियम है। और अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पैंसठ है, प्रयास एवं त्रुटि सिद्धांत का आलोचनात्मक कथन कौन सा है? तो पैंसठ के लिए राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यह सिद्धांत बार बार अभ्यास द्वारा रखने की प्रगति की ओर संकेत करता है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर छाछठ है, थॉर्नडाइक के प्रयोग में बिल्ली की भूख ने किसका कार्य किया है? छाछठ के लिए right answer option number D हो जाएगा, चालक का कार्य किया है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सड़सठ है, धीमी गति से सीखने वाले बालकों के अध्यापन के लिए कौन सा सिद्धांत उपयोगी है? तो सड़सठ के लिए राइट आंसर ऑप्शन नंबर हो जाएगा, थॉर्नडाइक का सिद्धांत उपयोगी है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन अड़सठ, एक अध्यापक अपनी कक्षा में थॉर्नडाइक के सिद्धांत को लागू करने जा रहा है, निम्न में से क्या अध्यापक को लागू नहीं करना चाहिए? तो अड़सठ के लिए राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, छात्रों को नई चीजें सीखने हैं तो खोज विधि के लिए उन्मुख किया जाना चाहिए, ये उसे नहीं लागू करना है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनहत्तर है, निम्नलिखित में से कौन सा आलोचनात्मक दृष्टिकोण बहुबुद्धि सिद्धांत से संबंधित नहीं है? तो उनहत्तर के लिए जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा, इसका कोई अनुभवात्मक आधार नहीं है। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर सत्तर है, क्वेश्चन नंबर सत्तर है, बहुबुद्धि सिद्धांत को वैध नहीं माना जा सकता है। क्यों वैध नहीं माना जा सकता है? क्योंकि यह विशिष्ट परीक्षणों के अभाव में विभिन्न विधियों का मापन संभव नहीं है। अगला देखते हैं आगे का क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इकहत्तर है, कक्षा अध्यापक ने राग, राघव अपनी कक्षा में अपने कीबोर्ड पर स्वयं द्वारा तैयार किया गया मधुर संगीत बजाते हुए देखा। कक्षा अध्यापक ने विचार किया कि राघव में डैश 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 बुद्धि उच्च स्तरीय है। किस प्रकार की बुद्धि जो है उच्च स्तरीय है? तो साथियों इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, संगीत में बुद्धि जो है वो उच्च स्तरीय है। हार्वर्ड हार्वर्ड गार्डनर का बहुबुद्धि सिद्धांत सुझाता है कि क्या सुझाव देता है? तो बहत्तर के लिए राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, शिक्षक को चाहिए कि विषय वस्तु को वैकल्पिक विधियों से पढ़ाने के लिए बहुबुद्धियों को एक रूपरेखा की तरह ग्रहण करे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तिहत्तर है, एक एकाधिक बुद्धिमानी का सिद्धांत क्या कहता है? तो साथियों तिहत्तर के लिए राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, बुद्धि कई प्रकार की हो सकती है। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर चौहत्तर है, हावर्ड गार्डनर का बहुबुद्धि का सिद्धांत डैश डैश पर बल देता है, किस पर बल देता है? तो साथियों इस प्रश्न का right answer option number C हो जाएगा, प्रत्येक व्यक्ति की विलक्षण योग्यताओं पर बल देता है। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर है, बहुबुद्धि सिद्धांत निम्नलिखित निहितार्थ देता है के सिवाय किसको छोड़ करके निहितार्थ देखता है? तो साथियों पचहत्तर के लिए राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, संवेगात्मक बुद्धि बुद्धिलब्धि से संबंधित नहीं है, इसको छोड़कर सारी चीजें जो है बहुबुद्धि सिद्धांत से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर है, एक शिक्षिका अपने शिक्षार्थी की विभिन्न अधिगम शैलियों को संतुष्ट करने के लिए वैविध्यपूर्ण कार्यों का उपयोग करती है, वह डैश डैश से प्रभावित है, किससे प्रभावित है? तो छिहत्तर के लिए राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, गार्डनर की बहुबुद्धि सिद्धांत से प्रभावित है। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है, एक बालक जिसकी संसार की शुद्धता से प्रत्यक्षीकरण करने की क्षमता अधिक होती उसमें कौन सी बुद्धि अधिक है? तो सतहत्तर के लिए right answer option number D हो जाएगा, स्थानिक बुद्धि अधिक है। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर अठहत्तर है, गार्डनर के बहुआयामी सिद्धांत में वर्तमान में बुद्धि के कितने आयाम हैं? तो अठहत्तर के लिए right answer option number A हो जाएगा, नौ आयाम है। अगला क्वेश्चन देखते हैं साथियों, क्वेश्चन नंबर उन्नासी है, बंडूरा के अनुसार अधिगम आधारित है, किस पे आधारित है? तो साथियों इस प्रश्न का right answer option number C हो जाएगा, अनुकरण पर आधारित है। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर अस्सी है, शिक्षार्थी फैशन शो को देखकर मॉडल्स का अनुकरण करने की कोशिश करते हैं, इस प्रकार के अनुकरण को डैश डैश कहा जा सकता है, क्या कहा जा सकता है? तो अस्सी के लिए right answer option number E हो जाएगा, सामाजिक अधिगम कहा जा सकता है। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर इक्यासी है, बंडूरा के सामाजिक अवलोकन पर आधारित अधिगम सिद्धांत में निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया होती है? तो इक्यासी के लिए right answer option number B हो जाएगा, प्रतिधारण की प्रक्रिया होती है। अगला क्वेश्चन, बच्चे फिल्मों में दिखाए गए हिंसात्मक व्यवहार को सीख सकते हैं या निष्कर्ष निम्नलिखित में से किस मनोवैज्ञानिक द्वारा किए गए कार्य पर आधारित हो सकता है? तो बयासी के लिए right answer option number B हो जाएगा, अल्बर्ट बंडूरा। आगे का क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तिरासी है, अल्बर्ट बंडूरा के सामाजिक अधिगम सिद्धांत के अनुसार निम्न में से कौन सा सही है? तो तिरासी के लिए right answer option number A हो जाएगा, बच्चों के सीखने के लिए प्रतिरूपण यानी मॉडलिंग का मुख्य तरीका है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौरासी है, अधिगम का सिद्धांत निम्नलिखित में से किस घटक पर बल देता है? तो चौरासी के लिए right answer option number B हो जाएगा, प्रतिरूपण पर अधिक बल देता है। क्वेश्चन नंबर पचासी है, निम्नलिखित में से किसने विकास के चरणों से जुड़े हुए विकास सिद्धांतों को प्रस्तुत नहीं किया है? तो पचासी के लिए right answer option number B हो जाएगा, अल्बर्ट बंडूरा ने नहीं प्रस्तुत किया है। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर छियासी है, बंडूरा का कथन है कि बच्चे प्रतिक्रियाएं प्रतिमानीकरण द्वारा सीखते हैं, जिसको डैश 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 कहा जाता है। तो छियासी के लिए right answer option number C हो जाएगा, निरीक्षणात्मक अधिगम के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर सत्तासी है, प्रेक्षणात्मक अधिगम संप्रत्यय किसके द्वारा दिया गया था? तो सत्तासी के लिए right answer option number D हो जाएगा, अल्बर्ट बंडूरा महोदय के द्वारा प्रेक्षणात्मक अधिगम संप्रत्यय का प्रतिपादन किया गया है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अट्ठासी, अल्बर्ट बंडूरा निम्न में से किस सिद्धांत से संबंधित हैं? तो अट्ठासी के लिए right answer option number B हो जाएगा, सामाजिक अधिगम के सिद्धांत से संबंधित हैं। आगे के क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नवासी है, निम्नलिखित में से किसने व्यक्तित्व का एक विशेषता सिद्धांत यानी ट्रेट थ्योरी प्रस्तावित नहीं की है? तो साथियों नवासी के लिए right answer option number C हो जाएगा, अल्बर्ट बंडूरा ने नहीं की है। आगे क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर नब्बे है, जब पर्यावरणीय प्रभाव संज्ञानात्मक कारकों के साथ मिलकर अधिगम के लिए जिम्मेदार होते हैं तो इस तरह के अधिकतम को निम्न रूप से जाना जाता है। अधिकतम नहीं है, अधिगम को होना चाहिए, अधिगम को निम्न रूप से जाना जाता है। तो नब्बे के लिए राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, प्रतिनियम त्रुटि का अधिगम के नाम से जाना जाता है। आगे का क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर इक्यानवे है, अधिगम से संबंधित पावलोव की रचना कौन सी है? तो इक्यानवे के लिए right answer option number B हो जाएगा, कंडीशन्ड रिफ्लेक्सेस। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बानवे है, पावलोव का सिद्धांत किस नाम से जाना जाता है? तो बानवे के लिए राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी, यानी संबंध प्रत्यावर्तन, संबंध प्रतिक्रिया और अनुकूलित अनुक्रिया के नाम से भी जाना जाता है। इस प्रकार से पावलोव के सिद्धांत के सभी नाम हैं और पावलोव ने अपने सिद्धांत का प्रतिपादन कुत्ते पर किया था। क्वेश्चन नंबर तिरानवे है, पावलोव के प्रयोग से अधिगम के एक प्रसिद्ध सिद्धांत डेड डैश का निर्माण हुआ है, किस सिद्धांत का निर्माण हुआ है? तो तिरानवे के लिए right answer option number D है, सबलीकरण के सिद्धांत का निर्माण हुआ है। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर चौरानवे है, अनुकूलित अनुक्रिया सिद्धांत अनुकूलन पर बल देता है, किसके अनुकूलन पर बल देता है? तो साथियों इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, प्रेरणा के अनुकूलन पर बल देता है। क्वेश्चन नंबर पंचानवे है, ई पावलोव के प्राचीन अनुबंधन सिद्धांत में भोजन क्या है? तो साथियों पंचानवे के लिए right answer option number B हो जाएगा, अनुबंधित उद्दीपक है। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर छियानवे है, अनुबंधन के बाद घंटी की ध्वनि से लार का आना उदाहरण है, किस प्रकार का अधिगम का उदाहरण है? तो साथियों ये अनुबंधित अनुक्रिया का उदाहरण है। साथियों अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सत्तानवे, पावलोव के सिद्धांत को कंप्यूटर स्टिमुलेशन द्वारा कौन सी मशीन बताती है? तो सत्तानवे के लिए right answer option number A हो जाएगी, होफमैन मशीन बताती है। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर अट्ठानवे है, पावलोव के प्रयोग में ध्वनि के पश्चात उपस्थित भोजन है। तो अट्ठानबे के लिए राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अनुबंध अनानुबंधित उद्दीपक होता है। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर निन्यानवे है, कुत्ते के साथ पावलोव के प्रसिद्ध प्रयोग में वह शब्द कौन सा था जिसका उपयोग उसे भोजन का वर्णन करने के लिए किया गया था, जिसके लिए कुत्ता स्वाभाविक रूप से लार टपकाता था? तो निन्यानवे के लिए right answer option number C हो जाएगा, स्वाभाविक उद्दीपक। आगे का क्वेश्चन नंबर सौ देखते हैं, शास्त्रीय अनुबंधन में सम्मिलित होते हैं, क्या क्या सम्मिलित होता है? तो सौ के लिए राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, एक उत्तेजक का दूसरे उत्तेजक से सहचर्य जो है वो सम्मिलित होता है। क्वेश्चन नंबर एक सौ एक देखते हैं, अधिगम के निम्न सिद्धांतों में से किसके प्रति क्रिया होने पर पुनर्बलन देने का सुझाव दिया गया है? तो एक सौ एक के लिए right answer option number D होगा, क्रिया प्रसूत का सिद्धांत जो स्किनर महोदय के द्वारा दिया गया है। क्वेश्चन नंबर एक सौ दो है, क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत का शिक्षकों के लिए निम्न में से क्या निहितार्थ है? तो एक सौ दो के लिए right answer option number C हो जाएगा, उचित व्यवहार पर पुनर्बलन किया जाना या दिया जाना। क्वेश्चन नंबर एक सौ तीन है, वह अधिगम जो व्यवहार के प्रभाव का परिणाम होता है क्या कहलाता है? तो एक सौ तीन के लिए right answer option number D, क्रिया प्रसूत अनुबंधन कहलाता है। क्वेश्चन नंबर एक सौ चार है, स्किनर ने किस प्रकार के अनुबंधन पर बल दिया है? तो एक सौ चार के लिए right answer option number B है, टाइप are theory पर। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ पांच है, निम्न में से कौन सा क्रिया प्रसूत व्यवहार नहीं है? तो साथियों एक सौ पांच के लिए right answer option number A हो जाएगा, कांटा लगने पर पैर हटाना। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ छह है, मनोवैज्ञानिक व्यवहार व अनुभव का विज्ञान है, यह कथन किसका है? तो एक सौ छह के लिए right answer option number A हो जाएगा, स्किनर महोदय का है। ए मनोवैज्ञानिक नहीं होना चाहिए, मनोविज्ञान होना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एक सौ सात है, अपने भाई को मारने के बाद एक बच्चे के खिलौने छीन लेना उसे फिर मारने से रोकने के लिए का एक उदाहरण है। तो एक सौ सात के लिए right answer option number B, नकारात्मक सजा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ आठ है, क्रिया प्रसूत अनुबंधन से संबंधित असत्य कथन कौन सा है? तो एक सौ आठ के लिए राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, प्राणी निष्क्रिय होता है। क्वेश्चन नंबर एक सौ नौ है, क्वेश्चन नंबर एक सौ नौ है, क्रमादेशित शिक्षा का जनक किसे माना जाता है? तो एक सौ नौ के लिए right answer option number D होगा, वी एफ स्किनर को माना जाता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ दस है, अंग्रेजी पाठ सीखने का गणित सीखने पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है तो उसे क्या कहते हैं? तो एक सौ दस के लिए right answer option number C कहते हैं, उसे शून्य अंतरण कहते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ ग्यारह है, क्रिया प्रसूत अनुबंध व्यक्ति के किस व्यवहार को स्पष्ट करता है? तो एक सौ ग्यारह के लिए right answer option number B हो जाएगा, ऐच्छिक व्यवहार को स्पष्ट करता है। क्वेश्चन नंबर एक सौ बारह है, अनुबंधन तथा अनुबंधित उद्दीपक एक साथ किसे दिए जाते हैं? तो एक सौ बारह के लिए राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, सहकालिक अनुबंधन के लिए दिए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ तेरह है, इनमें से कौन सी शिक्षण रणनीति स्किनर द्वारा अपने बॉक्स प्रयोग के लिए नियोजित विधि नहीं थी? तो साथियों एक सौ तेरह के लिए right answer option number D हो जाएगा, प्लेसबो जो है वो नहीं थी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौदह, सुदृढ़ीकरण के दो व्यापक प्रकार के कार्यक्रम कौन कौन से हैं? तो एक सौ चौदह के लिए right answer option number A, निरंतर और रुक रुक कर। क्वेश्चन नंबर एक सौ पंद्रह है, सीखना व्यवहार में उत्तरोत्तर सामंजस्य की प्रक्रिया, यह कथन किसका है? और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है साथियों सीटेट और यूपीटेट एग्जाम्स में। तो एक सौ पंद्रह का right answer option number C हो जाएगा, स्किनर महोदय का है। तो साथियों ये थे आज के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो आप सभी के सीटेट एग्जाम में पेपर वन और पेपर दो में पंद्रह से बीस अंक पक्का करने वाले हैं। तो आप सभी लोगों से निवेदन है कि इस वीडियो को देखें और दोस्तों में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी साथियों को तहे दिल से शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे अगली वीडियो में नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट के साथ, तब तक के लिए सभी साथियों को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। आप सभी साथियों का दिन शुभ हो।